हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज के क्लास में सेकेंडरी मेमोरी और उसके टाइप के बारे में जानेंगे। सेकेंडरी मेमोरी यानी कंप्यूटर का वह मेमोरी जो आपके डेटा को परमानेंटली स्टोर कर पाता है। प्राइमरी मेमोरी तब तक डेटा स्टोर कर पाता है जब तक कि कंप्यूटर ऑन है। जैसे ही कंप्यूटर ऑफ करते हैं तो प्राइमरी मेमोरी का कंटेंट मिट जाता है। प्राइमरी मेमोरी के उदाहरण बतलाए हैं रैम, रोम, कैश मेमोरी और रजिस्टर। जबकि सेकेंडरी मेमोरी के एग्जाम्पल कौन कौन से हैं तो floppy disk, hard disk, CD ROM और मैग्नेटिक टेप। इन चारों के बारे में आज के क्लास में जानेंगे। लेकिन सबसे पहले जानिए units to measure the size of memory. Computer के मेमोरी को साइज के साइज को मापने के यूनिट कौन कौन से हैं। तो जैसे वजन मापने का मात्रक है ग्राम, किलोग्राम, क्विंटल और टन, तो ठीक वैसे ही कंप्यूटर के मेमोरी के साइज को मापने के यूनिट्स हैं ये बिट, बाइट, किलोबाइट एक्सेट्रा। सबसे पहला है जीरो और वन को बोलते हैं बिट। बिट यानी बाइनरी डिजिट्स। जीरो या वन ये दो बाइनरी सिस्टम के अंक होते हैं, इन्हें क्या कहते हैं? बिट यानी बाइनरी डिजिट्स। फोर बाइनरी डिजिट्स का एक निबल होता है जबकि एट बाइनरी डिजिट का वन बाइट होता है। दस सौ चौबीस बाइट का एक किलोबाइट, दस सौ चौबीस किलोबाइट का एक मेगाबाइट, दस सौ चौबीस मेगाबाइट का एक गीगाबाइट, दस सौ चौबीस गीगाबाइट का एक टेराबाइट और दस सौ चौबीस टेराबाइट का होता है एक पिकोबाइट। सबसे छोटा यूनिट हुआ बिट, जीरो या वन को बोलते हैं बिट, जबकि चार बिट यानी आधा बाइट का होता है एक निबल, एट बिट्स का वन बाइट, एक अक्षर एक बाइट लेता है मेमोरी का। दस सौ चौबीस अक्षर को स्टोर करने के लिए वन किलोबाइट स्पेस चाहिए। दस सौ चौबीस किलोबाइट का एक मेगाबाइट, दस सौ चौबीस मेगाबाइट का एक गीगाबाइट, दस सौ चौबीस गीगाबाइट का एक टेराबाइट, दस सौ चौबीस टेराबाइट का एक पिकोबाइट होता है। अब सेकेंडरी मेमोरी के टाइप अभी आपको हम बतलाए थे floppy disk, hard disk, CD ROM और मैग्नेटिक टेप। फ्लॉपी डिस्क क्या है? तो फ्लॉपी डिस्क एक random access data storing media है जो बहुत कम डेटा को फॉर फ्यूचर स्टोर रख सकता है। ये प्लास्टिक फिल्म का बना होता है जिसपे कि मैग्नेटिक ऑक्साइड का परत चढ़ा रहता है। Floppy disk internally set of circles में बटा होता है, सेट ऑफ कंसेंट्रिक सर्कल्स में, और वो सर्किल कहलाते हैं ट्रैक। यहाँ देखिए एक्सटर्नल फोटो जो फ्लॉपी का है वो ये ब्लैक कलर वाला है चौकोर फ्लॉपी डिस्क, लेकिन वास्तव में ये इसका प्रोटेक्शन जैकेट या कवर है। कवर को हटा देने पे फ्लॉपी वास्तव में गोलाकार प्लास्टिक का डिस्क होता है जिसपे कि मैग्नेटिक ऑक्साइड का परत चढ़ा रहता है। फ्लॉपी में डेटा को रिकॉर्ड करना या फ्लॉपी से डेटा को पढ़ना जिस इलेक्ट्रॉनिक कॉइल से संभव होता है उसे कहते हैं हेड।
एक फ्लॉपी डिस्क इस ढंग के अनेक कंसेंट्रिक सर्किल में बटा होता, इनमें से प्रत्येक सर्किल को बोलेंगे ट्रैक, और प्रत्येक ट्रैक तिकोने हिस्से में बटा होता जिसे कहते हैं सेक्टर। फ्लॉपी डिस्क से डाटा को पढ़ना या फ्लॉपी में डाटा को रिकॉर्ड करना जिस इलेक्ट्रॉनिक कॉइल से संभव होता उसे कहते हैं हेड। फ्लॉपी डिस्क एक रिमूवेबल डाटा स्टोरिंग मीडिया है जो कि यूज किया जाता है to carry file from one computer to another. एक कंप्यूटर से मैसेज या फाइल कॉपी कर दूसरे जगह ले जाना है तो इसके लिए यूज करते हैं फ्लॉपी डिस्क का। फ्लॉपी दो टाइप के होते हैं, साढ़े तीन इंच का फ्लॉपी डिस्क और सवा पाँच इंच का फ्लॉपी डिस्क। साढ़े तीन इंच के फ्लॉपी का कैपेसिटी है 1.44 मेगाबाइट, जबकि 1.2 एमबी कैपेसिटी है 5.25 इंच के फ्लॉपी का। सवा पाँच इंच वाले फ्लॉपी का कैपेसिटी कितना है? 1.2 मेगाबाइट। अगला है हार्ड डिस्क। हार्ड डिस्क भी परमानेंट डेटा स्टोर करने का एक माध्यम है। ये फ्लॉपी की अपेक्षा बहुत ज़्यादा डेटा को अपने अंदर स्टोर कर सकता है और फ्लॉपी की अपेक्षा फास्ट काम करता है। फ्लॉपी की तरह आप इसको एक कंप्यूटर से निकाल कर दूसरे में नहीं लगा सकते, ये नॉन रिमूवेबल मीडिया है, जनरली किसी एक कंप्यूटर में परमानेंट लगा रहता है। तो अब फिर से जानते हैं हार्ड डिस्क क्या है। तो यह भी एक random access data storing media है जो बहुत ज़्यादा डेटा को फॉर फ्यूचर स्टोर रख सकता। ये एक से अधिक मेटल डिस्क का बना होता है जिसपे कि मैग्नेटिक ऑक्साइड का परत चढ़ा रहता है। हार्ड डिस्क से डेटा को पढ़ना या हार्ड डिस्क में डेटा को रिकॉर्ड करना जिन इलेक्ट्रॉनिक कॉइल से संभव होता है उसे कहते हैं हेड। हार्ड डिस्क भी अंदर अंदर सेट ऑफ कॉन्सेंट्रिक सर्किल में बटा होता, वो सर्किल कहलाते हैं ट्रैक। और प्रत्येक ट्रैक देखो हार्ड डिस्क इस ढंग का बाहर से देखने में ऐसा लगता है और इंटरनली ये इसका कवर हटा दीजिए तो ये चार मेटल डिस्क है जिसमें डेटा रिकॉर्ड होता है। डेटा रिकॉर्ड करने के लिए ये जो आर्म लगा हुआ है इसे बोलते हैं हेड। ये हार्ड डिस्क में डाटा को रिकॉर्ड करता है या पढ़ता है। हार्ड डिस्क बहुत सारे कंसेंट्रिक सर्किल में बटा होता है, वो सर्किल कहलाते हैं ट्रैक और प्रत्येक ट्रैक तिकोने हिस्से में बटा होता जिन्हें कहते हैं sector. Hard disk non removable है, मतलब हार्ड डिस्क को हम लोग एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते हैं। इसके बाद जानिए कि हार्ड डिस्क फ्लॉपी डिस्क से ज़्यादा तेज़ काम करता और ये वन टेराबाइट से लेकर फोर टेराबाइट तक डेटा स्टोर रखने में सक्षम है। अब जानिए फ्लॉपी और हार्ड डिस्क में क्या क्या अंतर है, दोनों का रिवीजन हो जाएगा इससे। पहला कि फ्लॉपी डिस्क बहुत कम डेटा को स्टोर करता है, 1.2 MB या 1.4 MB, जबकि हार्ड डिस्क स्टोर करता है बहुत ज़्यादा डेटा, 1 टेराबाइट से लेकर 4 टेराबाइट तक।
दूसरा, फ्लॉपी स्लो काम करता है जबकि हार्ड डिस्क उसके अपेक्षा ज़्यादा तेज काम करता है। फ्लॉपी रिमूवेबल मीडिया है, फ्लॉपी को आप एक कंप्यूटर से निकाल के दूसरे में लगा सकते हैं, लेकिन हार्ड डिस्क कैसा है, नॉन रिमूवेबल। इसे हम लोग एक जगह से दूसरे जगह कैरी नहीं करते। आप किसी भी कंप्यूटर पे काम करते तो आपका डेटा परमानेंटली सेव करते हैं, वो कहाँ सेव होता है, हार्ड डिस्क में। हार्ड डिस्क आपके डेस्कटॉप या लैपटॉप के अंदर लगा हुआ मीडिया है, इसे हम लोग कैरी नहीं कर पाते हैं। हाँ, एक्सटर्नल हार्ड डिस्क आया है जिसे हम चाहें तो कैरी कर सकते हैं। फ्लॉपी प्लास्टिक का बना होता है जबकि हार्ड डिस्क बना होता है मेटल का। फ्लॉपी में एक डिस्क है डाटा रिकॉर्ड करने के लिए, जबकि हार्ड डिस्क में मल्टीपल डिस्क है। क्या क्या अंतर जाने, फ्लॉपी में कम डेटा स्टोर होता है और हार्ड डिस्क में ज़्यादा। फ्लॉपी स्लो काम करता है और hard disk fast. Floppy removable है जबकि हार्ड डिस्क कैसा है, नॉन रिमूवेबल है। फ्लॉपी बना है प्लास्टिक का और हार्ड डिस्क किसका बना है, मेटल का। फ्लॉपी में एक डिस्क है डाटा रिकॉर्ड करने के लिए, हार्ड डिस्क में मल्टीपल। अब आगे जानिए सी डी रोम, पूरा नाम है compact disc read only memory. यह एक ऑप्टिकल डाटा स्टोरिंग मीडिया है। इसकी मदद से हम लोग मल्टीमीडिया फाइल्स जैसे ऑडियो, वीडियो, मूवी, एनिमेशन, इन सब को स्टोर कर पाते हैं। सी डी रोम पॉलीकार्बोनेट का बना होता है जिसपे कि हाईली रिफ्लेक्टेबल मटेरियल का परत चढ़ा रहता है। सीडी से डाटा को पढ़ना या सीडी में डेटा को रिकॉर्ड करना लेजर किरणों की मदद से संभव होता है। क्या क्या जाने, सी डी रोम का पूरा नाम compact disc read only memory. यह एक ऑप्टिकल डाटा स्टोरिंग मीडिया है। ये लेजर किरणों की मदद से डाटा को रिकॉर्ड करता है या पढ़ता है। सी डी रोम मल्टीमीडिया फाइल्स को स्टोर करने के लिए यूज होता है, जैसे कि ऑडियो, वीडियो, एनिमेशन, इन सब को स्टोर करने के लिए यूज करते हैं किसका, सी डी रोम का। सी डी रोम के कंटेंट में आप कोई चेंजिंग नहीं कर सकते। सी डी रोम होता है राइट वंस रीड मैनी, एक बार रिकॉर्ड कीजिए और बार बार उसे पढ़ सकते हैं। इसलिए सी डी रोम का नाम पड़ा read only memory, means we can read the content of C D ROM every time again and again, but we cannot change और modify the content of C D ROM. C D ROM का कैपेसिटी है लगभग 700 फ्लॉपी के बराबर, 700 एम बी डाटा स्टोर कर पाते हैं एक सी डी रोम में। C D ROM floppy, hard disk और मैग्नेटिक टेप तीनों से फास्ट काम करने वाला डाटा स्टोरिंग मीडिया है। Floppy, hard disk, magnetic tape तीनों से फास्ट है कौन, सी डी रोम। और यह एक रिमूवेबल मीडिया है, आप इसे एक कंप्यूटर से निकाल के दूसरे में लगा सकते हैं।
सीडी का एक विकसित रूप भी आया है जिसे नाम दिया गया डीवीडी, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, जो साढ़े चार जीबी से लेकर सात जीबी तक डाटा स्टोर रखने में सक्षम है। क्या क्या बतलाया एक बार फिर से सुन लीजिए। सीडी रोम एक ऑप्टिकल डाटा स्टोरिंग मीडिया है। ये मल्टीमीडिया फाइल्स को एक जगह से दूसरे जगह कैरी करने के लिए यूज होता है, जैसे कि ऑडियो, वीडियो, मूवी, एनिमेशन, ये सब स्टोर कर सकते हैं सीडी रोम में। सीडी रोम सात सौ एम बी तक डाटा स्टोर करता है। ये floppy, hard disk, magnetic tape तीनों से फास्ट काम करता है। इसके साथ केवल एक ही प्रॉब्लम है कि ये रीड ओनली मेमोरी है, मतलब इसमें जो डाटा एक बार रिकॉर्ड कर लिए उसे बार बार आप देख सकते हैं, लेकिन उसमें से किसी फाइल को डिलीट या चेंज नहीं कर सकते हैं। सीडी का एक विकसित रूप आया है जिसका नाम है डीवीडी, डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क। ये साढ़े चार जीबी से लेकर सात जीबी तक डाटा को स्टोर रखने में सक्षम है। अगला है मैग्नेटिक टेप। मैग्नेटिक टेप एक सेक्वेंशियल डेटा स्टोरिंग मीडिया है। ये सीरियली शुरू से अंत की ओर डाटा को पढ़ता या रिकॉर्ड करता है। मैग्नेटिक टेप क्या है, तो आप लोग टेप रिकॉर्डर का कैसेट देखे होंगे, वैसा ही एक डाटा स्टोरिंग मीडिया है कौन, मैग्नेटिक टेप, जो डिस्क में शुरू से अंत की ओर डाटा को रिकॉर्ड करता या पढ़ता है। यह प्लास्टिक का बना होता है जिसपे कि मैग्नेटिक ऑक्साइड का परत चढ़ा रहता है। मैग्नेटिक टेप से डाटा को पढ़ना या मैग्नेटिक टेप में डाटा को रिकॉर्ड करना जिस इलेक्ट्रॉनिक कॉइल से संभव होता है उसे कहते हैं head. Magnetic tape CD, floppy और हार्ड डिस्क तीनों से स्लो काम करता है। तब फिर क्यों यूज होता है? क्योंकि मैग्नेटिक टेप सबसे ज़्यादा रिलायबल है, सबसे ज़्यादा भरोसेमंद है, जल्दी खराब नहीं होता। अब तो बहुत कम यूज होता है मैग्नेटिक टेप, आप हार्ड डिस्क पे ही मेनली वर्क करते हैं। किसी ऑफिस का डाटा सारा कहाँ स्टोर होता है, हार्ड डिस्क में। लेकिन इम्पोर्टेंट डाटा का बैकअप रखने के लिए यूज़ करते हैं किसका, मैग्नेटिक टेप का। आगे जानिए कि मैग्नेटिक टेप कैसेट की तरह है जिसे हम लोग एक कंप्यूटर से निकाल के दूसरे में लगा सकते हैं। तो यह एक रिमूवेबल मीडिया है जिसकी मदद से हम डाटा को एक जगह से दूसरी जगह कैरी कर सकते हैं। अब जानिए सीडी रोम और फ्लॉपी डिस्क में क्या-क्या अंतर है। फ्लॉपी डिस्क कैपेसिटी का अंतर पहले जानिए कि फ्लॉपी बहुत कम डाटा 1.2 या 1.4 एमबी और सीडी कितना डाटा स्टोर करता है 700 एमबी। फ्लॉपी स्लो काम करता है और सीडी उससे फास्ट। फ्लॉपी मैग्नेटिक मीडिया है और सीडी कैसा है, ऑप्टिकल।
फ्लॉपी के कंटेंट में जब चाहें चेंजिंग कर सकते, लेकिन सीडी के कंटेंट में कोई मॉडिफिकेशन या चेंजिंग नहीं किया जा सकता। फ्लॉपी में ऊपर नीचे दोनों तरफ डाटा रिकॉर्ड होता है, सीडी में केवल एक ही तरफ डाटा रिकॉर्ड होता है। फ्लॉपी बना है प्लास्टिक का और सीडी बना है पॉलीकार्बोनेट का। क्या क्या अंतर बतलाए? फ्लॉपी में बहुत कम डाटा स्टोर करते हैं और सीडी में ज़्यादा 700 एमबी तक। फ्लॉपी स्लो है और सीडी फास्ट है। फ्लॉपी मैग्नेटिक मीडिया है और सीडी कैसा ऑप्टिकल। फ्लॉपी के कंटेंट में आप चेंजिंग कर सकते हैं लेकिन सीडी में कोई चेंजिंग नहीं किया जा सकता। फ्लॉपी में डाटा ऊपर नीचे दोनों तरफ रिकॉर्ड होता, सीडी रोम में चेंज डाटा केवल एक ही तरफ, जो उजला चमकीला सतह रहता है केवल एक ही तरफ डाटा रिकॉर्ड होता है। फ्लॉपी बना है प्लास्टिक का और सीडी बना है पॉलीकार्बोनेट का। स्पीड की बात करें तो सीडी रोम सबसे तेज काम करता है, दूसरे नंबर पे है हार्ड डिस्क, तीसरे नंबर पे फ्लॉपी और सबसे स्लो है मैग्नेटिक टेप। सबसे फास्ट सीडी, दूसरे नंबर पे हार्ड डिस्क, तीसरे नंबर पे फ्लॉपी और सबसे स्लो है कौन? Magnetic tape. साइज की बात करें तो सबसे कम डाटा 1.2 या 1.4 एमबी डाटा स्टोर होता है फ्लॉपी में, 700 एमबी तक डाटा स्टोर करते हैं सीडी रोम में, साढ़े चार जी बी से लेकर सात जी बी तक डाटा स्टोर करते हैं डीवीडी में, सेवरल टेराबाइट डाटा स्टोर करते हैं हार्ड डिस्क में और उससे भी ज़्यादा कैपेसिटी है मैग्नेटिक टेप का। सबसे ज़्यादा डाटा कहाँ स्टोर कर सकते हैं? मैग्नेटिक टेप में। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो से सारा चीज़ समझ में आएगा कंप्यूटर के मेमोरी के बारे में। कम से कम इसे दो बार देखेंगे तब अच्छे ढंग से सीख पाइएगा। साथ ही इसका हम पीडीएफ देंगे, उसका फेयर कर लीजिएगा।